Hello friend, welcome in Pharmapidia classes. हम Pharmaceutics पढ़ रहे थे और Pharmaceutics में हमने सबसे पहला जो टॉपिक स्टार्ट किया था वो था टेबलेट। टेबलेट का पार्ट फर्स्ट हमने कंप्लीट कर लिया था। आज हम पार्ट सेकंड करेंगे टेबलेट का। अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप प्लेलिस्ट में जाके मेरा वीडियो देखें, वहां आपको सब्जेक्ट वाइज कैटेगराइज करके सारे वीडियो मिलेंगे। पार्ट फर्स्ट वीडियो के अंदर हमने टेबलेट के बारे में जाना था और उसके बाद हमने मेथड ऑफ टेबलेट मैन्युफैक्चरिंग पढ़ा था। उसमें हमने डायरेक्ट कंप्रेशन पढ़ा था, ड्राई ग्रेनुलेशन पढ़ा था और वेट ग्रेनुलेशन पढ़ा था। इस वीडियो के अंदर हम टेबलेट की क्वालिटी को चेक करने वाले जो मेथड्स हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, जो टेस्ट हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, जिसको इवोल्यूशन टेस्ट बोलते हैं। तो इसमें मैंने आपको बताया था लास्ट ही वीडियो के अंदर कि दो टाइप के टेस्ट होते हैं, एक होते हैं ऑफिशियल टेस्ट, दूसरे होते हैं नॉन ऑफिशियल टेस्ट। तो नॉन ऑफिशियल के अंदर तीन टेस्ट है, जनरल अपीयरेंस टेस्ट और हार्डनेस एंड फ्राइबिलिटी। और जो ऑफिशियल टेस्ट है इसके अंदर वेट वेरिएशन टेस्ट है, कंटेंट यूनिफॉर्मिटी टेस्ट है, डिजोल्यूशन है और डिसइंटीग्रेशन है। तो ये टोटल मिला के अपने सेवन टेस्ट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्पज़ के हिसाब से, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता ही है। अपना जो पहला टेस्ट है वो है जनरल अपीयरेंस टेस्ट। तो जनरल अपीयरेंस में हम टेबलेट की ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टी चेक करते हैं। तो ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टी क्या रहती है, यही इंपॉर्टेंट है। तो इसमें जैसे कलर है टेबलेट का, सरफेस टेक्सचर कैसा है टेबलेट का, दिखने में टेबलेट कैसी है, वो सारी ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टी है। और टेस्ट भी ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टी के अंदर आता है। तो ये सारी हम विजुअली आइडेंटिफाई करते हैं। टेस्ट को तो विजुअली नहीं आइडेंटिफाई कर सकते, बट बाकी जो सरफेस कैसा है, कलर कैसा है, ये सब विजुअली ही आइडेंटिफाई करते हैं। इसके बाद हम टेबलेट की शेप साइज भी जनरल अपीयरेंस में देखते हैं। तो शेप साइज किससे मेजर करते हैं, माइक्रोमीटर या फिर स्लाइडिंग कैलिपर स्केल। तो ये स्लाइडिंग कैलिपर स्केल याद रखना आप। इसके बाद जब हम टेबलेट को साइज से मेजर करेंगे तो टेबलेट की जो थिकनेस है वो प्लस माइनस फाइव परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जैसे कि माना कि हंड्रेड एम एम मान लो टेबलेट की थिकनेस है, तो ये प्लस माइनस फाइव परसेंट मतलब एक सौ पाँच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और नाइन्टी फाइव माइनस मतलब नाइन्टी फाइव से कम नहीं होनी चाहिए। तो plus minus five percent allow है। नेक्स्ट जो टेस्ट है उसका नाम है हार्डनेस टेस्ट। तो हार्डनेस के अंदर हम टेबलेट की क्रशिंग स्ट्रेंथ चेक करते हैं। तो ये क्रशिंग स्ट्रेंथ का मतलब ये हुआ कि हम मिनिमम टेबलेट के ऊपर कितना वेट अप्लाई करें जिससे टेबलेट टूट जाए। तो वो मिनिमम वेट है फोर टू फाइव के जी, इससे कम नहीं होना चाहिए। जब हम फोर टू फाइव के जी टेबलेट पे वेट अप्लाई करेंगे तभी ही टेबलेट टूटेगी। तो ये जो टेस्ट किया जाता है वो किस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा यूज किया जाता है, उन्हीं के नाम ही इम्पोर्टेंट है। जो पहला इंस्ट्रूमेंट उसका नाम है मोनसेंटो टेस्टर। तो ये एग्जाम पर्पज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में। इसके बाद दूसरा फाइजर टेस्टर है, तीसरा है स्ट्रॉन्ग कोब टेस्टर। तो ये तीन आपको याद रखने हैं। इसके बाद ये एक्स्ट्रा आपको याद रहे तो ठीक है, वरना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट जो टेस्ट है उसका नाम है फ्राइबिलिटी टेस्ट।
तो इस टेस्ट के अंदर हम क्या करते हैं कि टेबलेट को इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर पुट कर लेते हैं। फिर हम इस इंस्ट्रूमेंट को ऑन करते हैं जिससे ये इंस्ट्रूमेंट रोटेशन करेगा, घूमेगा। जब ये रोटेशन करेगा तब ये टेबलेट यहाँ से नीचे गिरेगी। तो ये जो गिरेगी ये हाइट है, ये सिक्स इंच हाइट रहती है, तो ये आपको याद रखना है। और इसका जो आरपीएम रहता है, रोटेशन पर मिनट आरपीएम, वो रहता है 25। तो ये एग्जाम पर्पज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसको हम फोर मिनट के लिए ऑपरेट करेंगे तो 25 पर मिनट में घूमता है तो फोर मिनट में इसका रोटेशन हो जाएगा हंड्रेड। तो हंड्रेड रिवोल्यूशन तक हम इसको ऑपरेट करेंगे और टेबलेट को ऊपर से नीचे गिराएंगे और फिर हम चेक करेंगे टेबलेट के अंदर वेट लॉस कितना हुआ। अब ये जो वेट लॉस की जो रेंज है वो है zero point five to one percent. अब ये जो टेस्ट है ये ऑफिशियल है यूएसपी के अकॉर्डिंग, बट नॉन ऑफिशियल है बीपी और आईपी के अकॉर्डिंग। और ये जो फ्राइबिलिटी टेस्ट है, ये जो इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है इसका नाम रहता है रोचे फ्राइबलेटर, तो इसी के नाम से है तो आपको याद रह जाएगा। मैंने यहाँ पे लिखा है सिक्स इंच हाइट से हम ड्रॉप करते हैं और ट्वेंटी आर पी एम पर ऑपरेट करते हैं फोर मिनट के लिए, जिसे हंड्रेड रिवोल्यूशन हो जाते हैं। अब ये जो हार्डनेस और फ्राइबिलिटी टेस्ट है ये दोनों हम टेबलेट की स्ट्रेंथ डिटरमाइन करने के लिए यूज करते हैं। तो टेबलेट की स्ट्रेंथ क्यों डिटरमाइन करते हैं? क्योंकि जब हम टेबलेट का ट्रांसपोर्टेशन करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो हमें पहले से पता चला, पता चल जाए कि टेबलेट का वेट कितना लॉस होगा। अगर ऐसा ना हो कि हम टेस्ट ये करें ही ना और हम टेबलेट बना दें और ट्रांसफ़र करें, एक जगह से टेबलेट को ट्रांसफ़र कर रहे हैं और दूसरी जगह जाके पता चले वहाँ पाउडर पहुँच गया, तो ऐसा ना हो, इसलिए हम इस टेस्ट को करते हैं। नेक्स्ट जो अपना टेस्ट है वो है वेट वेरिएशन टेस्ट। तो वेट वेरिएशन एक ऑफिशियल टेस्ट है according to IP and USP. और वेट वेरिएशन का मतलब क्या हुआ कि सपोज करो कि आप 500 हंड्रेड tablet मैन्युफैक्चर कर रहे हो, तो जब आप मैन्युफैक्चर tablet करोगे तो उसका जो exact weight five M five hundred M G नहीं रहता, वो वेट वेरी कर सकता है। ये may be four fifty M G भी हो कुछ टेबलेट का वेट, तो कुछ टेबलेट का वेट फाइव फिफ्टी एम जी भी हो, तो ये वेरी कर सकता है, five hundred M G exactly नहीं रहता। तो ये जो वेरिएशन आ रहा है वेट के अंदर, तो ये वेट का variation according to I P and U S P एक रेंज के अंदर रहना चाहिए। अगर उस रेंज से ज़्यादा रहेगा तो टेस्ट अपना फेल हो जाएगा, अगर उस रेंज से कम रहेगा तो भी टेस्ट फेल हो जाएगा, मतलब बिटवीन रेंज आना चाहिए। तो अकॉर्डिंग टू I P तीन रेंज डिफाइन की गई है। तो कौन सी तीन रेंज है? तो फर्स्ट है, अगर कोई tablet less than eighty M G की हो तो उसमें weight variation plus minus ten percent रहना चाहिए। अगर tablet eighty M G to two fifty M G के बीच में हो, उसका वेट हो, तब उसका वेट वेरिएशन रहना चाहिए plus minus seven point five percent होना चाहिए। अगर वो tablet more than two fifty M G की हो तो उसका weight variation plus minus five percent रहना चाहिए। तो ये तीन रेंज अकॉर्डिंग टू आईपी दी हुई है। अगर मैं आपको बोलूँ अकॉर्डिंग टू यूएसपी, तो यूएसपी में बस इतना चेंज है कि इस 80 की जगह यूएसपी ने लिखा है 130 और ये 250 की जगह उन्होंने लिखा है 324। यही इसकी जगह चेंज करना, बाकी सब एग्जैक्टली वैसा ही है।
आपको ये तो पता चल गया कि वेट वेरिएशन कितना है। तो एग्जाम के पर्पज़ में, एज ए कॉम्पिटेटिव एग्जाम के पर्पज़ में आपको ये रेंज याद रखनी, less than eighty M G plus minus ten percent, eighty M G to two fifty plus minus seven point five percent और मोर देन टू फिफ्टी मतलब plus minus five percent. Exam में क्वेश्चन आया तो ऐसा आएगा कि एक ड्रग है सिक्सटी एम जी की, अकॉर्डिंग टू I P इसका वेट वेरिएशन कितना होगा, तो सिक्सटी एम जी मतलब less than eighty M G, तो इसका क्या वेट वेरिएशन रहेगा, प्लस माइनस टेन परसेंट, तो answer plus minus ten percent होगा। इसी तरह एक ड्रग है जिसका बोला वेट है वन फिफ्टी एम जी, तो उसका वेट वेरिएशन क्या होगा, तो वन फिफ्टी आ गई eighty M G to two fifty M G के रेंज के बीच में, तो इसका weight variation plus minus seven point five percent. तो इस तरह से ही क्वेश्चन आएंगे ईजी। अब मैं थोड़ा आपको डिटेल से बताता हूँ कि एग्जैक्टली ये टेस्ट करते कैसे हैं। तो इसमें क्या करेंगे, जब कहाँ भी टेबलेट मैन्युफैक्चर हो रही है वहाँ से ट्वेंटी टेबलेट को कलेक्ट करेंगे और फिर हम उसका एवरेज वेट निकालेंगे, फिर वहाँ से हम उनका परसेंटेज वेट वेरिएशन निकालेंगे। कैसे निकालेंगे तो उसके लिए एक फार्मूला रहता है, वो मैं भी आपको बताऊँगा। तो उससे जैसे हम परसेंटेज वेरिएशन निकालेंगे फिर उस रेंज का कंपेयर कैसे करेंगे, जैसे कि हमने ट्वेंटी टेबलेट ली, उसमें से जो एटीन टेबलेट रहती है, ट्वेंटी में से एटीन टेबलेट, वो सारी एटीन टेबलेट अपनी इस वाली रेंज में आनी चाहिए, ten percent, seven point five percent और प्लस माइनस फाइव परसेंट के रेंज में। और जो बच्ची जो टू टेबलेट रहती है उसकी रेंज क्या रहनी चाहिए, वो अगर आप याद रखो तो ठीक है, वरना उसको ऐसे याद रखो जैसे टेन परसेंट फर्स्ट रेंज है उसकी जस्ट डबल ट्वेंटी परसेंट, तो टू टेबलेट ट्वेंटी परसेंट के रेंज में आने चाहिए। और टू टेबलेट्स इसके केस में फिफ्टीन परसेंट और इसके केस में टेन परसेंट, जस्ट इसके डबल है, सेवन पॉइंट फाइव का डबल फिफ्टीन और फाइव का डबल टेन। तो सेकंड वाली रेंज याद रहे तो ठीक है टू वाले केस में, बट आपको फर्स्ट वाली रेंज याद ही रखनी है। अब ये परसेंटेज वेट वेरिएशन कैसे निकालते हैं उसका फॉर्मूला मैं बताता हूँ। ये एक फार्मूला है परसेंटेज वेट वेरिएशन निकालने के लिए। तो एवरेज जो वेट हमने ट्वेंटी टेबलेट का निकाला वो, इसके बाद जो टेबलेट का एक्चुअल वेट था वो अपॉन एवरेज वेट करेंगे और मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे। जैसे कि मैंने average weight six hundred M G निकाल दिया पैरासीटामोल का, एग्जैक्ट वेट कितना था फाइव हंड्रेड एम जी था, अपॉन सिक्स हंड्रेड एम जी किया और मल्टीप्लाई हंड्रेड किया, तो ये आ गया परसेंटेज में जो वेट वेरिएशन हम निकालते हैं वो। तो I hope कि आपको वेट वेरिएशन अच्छे से समझ में आ गया होगा और इसके ऊपर एग्जाम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। अब हम डिसइंटीग्रेशन टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो ये एक ऑफिशियल टेस्ट है according to I P and U S P. Disintegration का क्या मतलब हुआ कि जब हम टेबलेट को लेते हैं तो ये टेबलेट जब स्टोमक के अंदर जाएगी तो ये टेबलेट पर्टिकुलर टाइम के अंदर छोटे छोटे पार्टिकल में टूट जाती है। जब ये टूट जाती है इसी को हम बोलते हैं डिसइंटीग्रेशन। तो इसका जो टाइम होता है टूटने का ये एक स्पेसिफिक रहता है। तो अगर इसी टेस्ट को अगर हम इन विट्रो चेक करें, इस टाइम को हम इन विट्रो चेक करें तो इसी को डिसइंटीग्रेशन टेस्ट बोलते हैं। तो I hope कि आपको डिसइंटीग्रेशन टेस्ट किसको बोलते हैं ये समझ में आ गया होगा। अब ये जो टेस्ट है ये टेस्ट एक एपरेटस से किया जाता है, डिसइंटीग्रेशन एपरेटस जो आपने देखा होगा। इस एपरेटस के अंदर दो बीकर लगे रहते हैं और इस बीकर के अंदर टेस्ट ट्यूब लगी रहती है, छः टेस्ट ट्यूब रहती है और इस टेस्ट ट्यूब के बॉटम में सीव होती है।
लगी हुई। अब ये जो सीव है, ये सीव का नंबर कितना होता है, ये एग्जाम में आता है, तो ये टेन मेस की सीव होती है। और इसका जो एपरेचस कितना रहता है सीव का, तो वो टू एम एम रहता है एपरेचस, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। अब होता क्या है कि हम टेबलेट को यहाँ पे रखते हैं। अब जैसे टेबलेट को यहाँ पे रखेंगे, फिर ये जैसे हम एपरेटस स्टार्ट करेंगे तो ये test tube up and down होगी, यहाँ पे सॉल्यूशन रहता है पूरा, तो ये सॉल्यूशन में अप एंड डाउन टेबलेट होगी, तब ये टेबलेट पर्टिकुलर टाइम में टूट जाएगी और टूट के इस सीव से छन के इस सॉल्यूशन के अंदर आ जाएगी। तो ये डिसइंटीग्रेशन हुई, टूट गई टेबलेट। ये टूटने में कितना टाइम लगा यही हम नोटिस करते हैं टाइम को इस डिसइंटीग्रेशन टेस्ट के अंदर। अब हम थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे इसके एपरेटस के बारे में। तो मैंने बताया कि सिक्स टेस्ट ट्यूब रहती है, उनकी जो लेंथ रहती है वो थ्री इंच लेंथ रहती है टेस्ट ट्यूब की, और मैस नंबर टेन रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैस एपरेचर टू एम एम रहता है, अप एंड डाउन होती है twenty eight to thirty two cycle per minute में अप एंड डाउन होती है, और ये डिस्टेंस कवर करती है during the up and down five to six M M. और ये सॉल्यूशन के अंदर कितना डीप रहती है, ये टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब ये याद रहे ना रहे कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको सीव नंबर याद रखना है और ये up and down twenty eight to thirty two cycle होती है ये याद रखना है। इसके बाद सारी डिसइंटीग्रेट हो जानी चाहिए स्पेसिफिक टाइम के अंदर, जो according to I P and U S P define किया गया है टाइम इसके अकॉर्डिंग। और ये जो सॉल्यूशन होता है इस बीकर के अंदर उस वो थाउजेंड एम एल तक होता है। उसका टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, वो है thirty seven plus minus two percent. तो अभी तो आपको ये याद रहेगा, बट एग्जाम में टू परसेंट की जगह आपको फाइव परसेंट भी होगा या वन पॉइंट फाइव होगा, जीरो पॉइंट फाइव होगा, इस तरह से चेंज करेंगे तब आप अपने को कन्फ्यूजन हो जाएगा। तो ये टू परसेंट रहता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम डिसइंटीग्रेशन टाइम को देखेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ टेबलेट के। तो जो पहली जो टेबलेट है वो है सोल्यूबल डिस्पर्सिबल टेबलेट बोलते हैं, ये तीन मिनट के अंदर डिसइंटीग्रेट हो जानी चाहिए। इसके बाद सबलिंगुअल टेबलेट है, वो तीन मिनट के अंदर डिसइंटीग्रेट हो जानी चाहिए। इसके बाद जो थर्ड टेबलेट है वो है एफरवेसेंट टेबलेट, उसका फाइव मिनट है डिसइंटीग्रेशन टाइम। अनकोटेड टेबलेट का रहता है फिफ्टीन मिनट रहता है। इसके बाद फिल्म कोटेड है उसका थर्टी मिनट रहता है। शुगर कोटेड का सिक्सटी मिनट रहता है या वन आवर डिसइंटीग्रेशन टाइम रहता है। इसके बाद इंटेरिक कोटेड टेबलेट, तो हमें पता है ये टेबलेट इंटेस्टाइन के अंदर जाके डिसइंटीग्रेट होती है। तो इसका जो पहला टू आवर का टेस्ट रहता है वो एच सी एल के अंदर रहता है, zero point one normal H C L के अंदर, तो वहाँ पे ये डिसइंटीग्रेट नहीं होनी चाहिए। इसके बाद जो नेक्स्ट वन आवर का टेस्ट रहता है वो रहता है बफर के अंदर, तो बफर के अंदर ये वन आवर के अंदर डिसइंटीग्रेट हो जाने चाहिए। तो इसका टोटल टाइम रहता है थ्री आवर रहता है इंटेरिक कोटेड का डिसइंटीग्रेट होने का। इसके बाद हार्ड जिलेटिन कैप्सूल, तो यहाँ मैं कैप्सूल का बता रहा हूँ, वैसे मैं कैप्सूल पढ़ाऊँगा तभी भी आपको ये बताऊँगा। तो हार्ड कैप्सूल का रहता है थर्टी मिनट, तो नाम से लगता है हार्ड होगा, पर ये थर्टी मिनट में ही डिसइंटीग्रेट हो जाता है। सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल होता है वो रहता है सिक्सटी मिनट उसका डिसइंटीग्रेशन टाइम। अब कुछ ऐसी टेबलेट रहती है जो डिसइंटीग्रेट नहीं होती है, जिसका एग्जांपल है सस्टेन रिलीज या कंट्रोल रिलीज टेबलेट्स रहती है वो, या फिर चीवेबल टेबलेट जिसको हम अपने माउथ में ही चीव करते हैं टेबलेट, उसका डिसइंटीग्रेशन नहीं होता है। तो ये आपको रेंज याद रखनी है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। अगर आप इन एक वीक तक कंटिन्यू इस रेंज को याद रखोगे तो उसके बाद आपको ये परमानेंट याद ही हो जाएगी। अब हम डिजोल्यूशन टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो ये एक ऑफिशियल टेस्ट है और इसके अंदर हम रेट ऑफ ड्रग रिलीज देखेंगे कि जो वो रेट ऑफ ड्रग रिलीज है टेबलेट से वो यूनिफॉर्मली है या नहीं है, वो चेक की जाती है इसके अंदर। ये टेस्ट हम एक एपरेटस से करते हैं जिसका नाम होता है dissolution apparatus. According to IP ये दो टाइप का होता है, टाइप 1 और टाइप 2। टाइप 1 को हम बोलते हैं पेडल और टाइप 2 को बोलते हैं बास्केट। तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया ये क्वेश्चन। इसके अंदर बीकर्स लगे रहते हैं, देखो ये बीकर्स दिख रहे हैं। तो इस बीकर का जो वॉल्यूम होता है वो थाउजेंड एम एल रहता है। इसके अंदर हम डिजोल्यूशन मीडिया भरते हैं और उस डिजोल्यूशन मीडिया का जो टेम्परेचर हम एडजस्ट करते हैं वो करते हैं thirty seven plus minus zero point five degree Celsius. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब मैंने आपको डिसइंटीग्रेशन टेस्ट पढ़ाया था वहाँ पे टेम्परेचर था thirty seven plus minus two degree Celsius. तो ये डिफरेंस है दोनों में, इसीलिए एग्जाम में इन दोनों के बारे में पूछा जाता है टेम्परेचर के बारे में। अभी जो टाइप है बास्केट, तो बास्केट में बास्केट के ऊपर सीव लगी रहती है, तो सीव का मैस नंबर पूछते हैं, वो 36 है, ये आपको याद रखना है। और इसका मैस टेम्परेचर रहता है 425 माइक्रो एम, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद अगर जब हम मीडिया, जो मीडियम है डिजोल्यूशन मीडियम, वो डाइल्यूट एसिड यूज करेंगे तब हमें गोल्ड की कोटिंग होनी चाहिए। तो वो कोटिंग कितनी रहनी चाहिए, वो लेस देन 2.5 एम गोल्ड की कोटिंग रहनी चाहिए। अगर ये आपको याद रहे ठीक है, वरना ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद जब टेबलेट डिजोल्व होगी डिजोल्यूशन मीडिया के अंदर, उसके बाद 45 मिनट के बाद हमें सैंपल लेना है, फिर उसको फिल्टर करना है 1 माइक्रो एम फिल्टर से। जैसे वो फिल्टर हो जाएगा फिर उस सैंपल के अंदर हमें देखना है कि ड्रग कितनी डिजोल्व है। तो not less than 70% drug dissolve नहीं रहनी चाहिए, मतलब 70% से ज़्यादा ही डिजोल्व रहनी चाहिए ड्रग। जैसे कि आपने 100 एम जी की टेबलेट ली है तो उस 100 एम जी का डिजोल्यूशन टेस्ट करेंगे तो 45 मिनट के बाद जो सैंपल लेंगे उसको फिल्टर करेंगे, फिर उसमें ड्रग रिलीज देखेंगे तो 70% से ज़्यादा रहनी चाहिए, 70% से कम नहीं रहनी चाहिए। और नो री टेस्टिंग परमिटेड, ये भी इम्पोर्टेंट है। तो I hope dissolution test के बारे में इतना आपको पता चल गया होगा। आईपी के अकॉर्डिंग दो टाइप के डिजोल्यूशन अपरेटस होते हैं, टाइप 1 जिसको बोलते हैं हम पेडल और टाइप 2 जिसको बोलते हैं बास्केट। बट अगर यूएसपी के अकॉर्डिंग बोले जाए तो 7 टाइप के डिजोल्यूशन अपरेटस होते हैं, तो उनके नाम बहुत इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि टाइप फर्स्ट जिसको बोलते हैं बास्केट, आईपी के अकॉर्डिंग टाइप फर्स्ट था पेडल, बट यहाँ पे क्या है बास्केट अपरेटस। और टाइप 2 रहता है पेडल। तो ये कन्वेंशनल जो टेबलेट रहती है उन्हीं के लिए दोनों यूज किए जाते हैं, तो ये याद रखना ज़रूरी नहीं है। इसके बाद जो टाइप थर्ड है जिसको बोलते हैं रिसिप्रोकेटिंग सिलेंडर, तो ये जो ड्रग है च्यूएबल टेबलेट के लिए यूज की जाती है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद जो टाइप 4 है जिसको बोलते हैं फ्लो थ्रो सेल एपरेटस, तो ये जो ड्रग है ये माइक्रो पार्टिकल जो इम्प्लांट ड्रग रहती है, जो ग्रेन्यूल्स रहते हैं, उनके लिए यूज किया जाता है। इसके बाद जो टाइप फाइव है डिजोल्यूशन अपरेटस, उसको बोलते हैं पेडल ओवर डिस्क। तो ये ट्रांसडर्मल के लिए यूज की जाती है, इसीलिए एग्जाम में टाइप फाइव के बारे में ज़्यादा पूछते हैं। पूछते हैं कि जो ट्रांसडर्मल जो ड्रग रहती है उसके लिए कौन सा डिजोल्यूशन अपरेटस यूज किया जाता है, तो उसके लिए किया जाता है टाइप फाइव। और टाइप सिक्स भी इसी के लिए किया जाता है। टाइप सिक्स का नाम है सिलेंडर, और जो टाइप सेवन है उसका नाम है रिसिप्रोकेटिंग होल्डर। तो इन सब के आपको नाम याद होने चाहिए। ये जो कंट्रोल रिलीज डोजेस फॉर्म के लिए यूज किया जाता है, ये थर्ड भी कंट्रोल रिलीज डोजेस फॉर्म के लिए यूज किया जाता है। तो इन सब के आपको नाम याद रहने चाहिए, किसके लिए यूज किया जा रहा है ये आपको अच्छे से आना चाहिए। फाइनली हमने official and non official test देख लिए टेबलेट के। और कुछ टेस्ट है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, छोटे मोटे टेस्ट हैं, जैसे कि टेबलेट का कलर जो जनरल अपीयरेंस में हम चेक करते हैं वो किससे किया जाता है, वो रिफ्लेक्टेंस फोटोमीटर से किया जाता है और माइक्रो रिफ्लेक्टेंस से किया जाता है। इसके बाद एक जीरो डिफेक्ट बोलते हैं। जीरो डिफेक्ट का मतलब ये हुआ कि टेबलेट के ऊपर कोई डस्ट या सॉलिड पार्टिकल या ऑयल कुछ भी ना हो, उसकी अपीयरेंस बहुत अच्छी हो, उसी को जीरो डिफेक्ट बोलते हैं। और एक और टेस्ट होता है जिसको बोलते हैं पैनल टेस्ट। तो ये एग्जाम में एक बार पूछा गया था। तो पैनल टेस्ट में हम ऑर्डर चेक करते हैं टेबलेट का। इसमें हम वॉलेंट्री को बुलाते हैं और उनको टेबलेट को ऑर्डर को सूंघने के लिए बोलते हैं। तो ये एक सिंपल टेस्ट है। तो फाइनली हमने सारे टेस्ट पढ़ लिए और नेक्स्ट वीडियो में हम आगे पढ़ेंगे टेबलेट के बारे में। तो thank you, आपने मेरा वीडियो देखा उसके लिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को शेयर करो। Thank you.